Hello, welcome to quantum coaching Lucknow. My name is Mohammad Qamar और मैं Quantum coaching पर आपका एडुकेटर हूँ। देखिए, हम लोगों ने याद करिएगा NEET-2020 के लिए Mechanics की इंपॉर्टेंट सीरीज तैयार की थी और ये हम लोगों ने स्टार्ट किया था आपके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट सीरीज स्टार्ट किया था। 4 लेक्चर तक हम लोग पढ़ चुके हैं और इन 4 लेक्चर में याद करिए टोटल हम लोग 18 क्वेश्चंस लगाए हैं। आज हम लोग 5th लेक्चर पढ़ेंगे और कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को हम लोग लगाएँगे। लेकिन इससे पहले एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात आपको बता दें, हमने आपसे कहा था कॉपी और पेन लेकर बैठिएगा और हर क्वेश्चन को देखिए, हर देखिए जब आप यूट्यूब स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन स्टार्ट होगा तो हम लोग पहले क्वेश्चन का पेज आएगा, उस पर आप क्या करिए, पॉज करिए और क्वेश्चंस को पहले खुद से लगाइए। तो क्या करना होगा आपको, खुद से लगाना होगा और लगाने के बाद जब आंसर आ जाए फिर आप उसका आगे सोल्यूशन देखिए, वीडियो में देखिए किस तरह से हमने सॉल्व किया है। हो सकता है आपका मेथड बहुत अच्छा हो, हो सकता है हमारे मेथड से आपका फायदा हो जाए। तो आपको करना क्या है, हर क्वेश्चन को पहले पॉज करके क्वेश्चन पढ़ के खुद से कॉपी पेन पर सॉल्व करना। और याद करिए टाइम, अगर टफ क्वेश्चन है तो 3 से 4 मिनट, अदरवाइज आसान क्वेश्चन के लिए 1 मिनट का टाइम या 1.5 मिनट का टाइम। टोटल मान लीजिए अगर 5 क्वेश्चन है उस लेक्चर में तो आपको 15 मिनट का टाइम लेकर चलना होगा, या 15 से कम भी मान सकते हैं, अ, 13 मिनट तक भी ले सकते हैं। जिस तरह के क्वेश्चन हो, आसान हो तो 10 मिनट में आप करिए। तो आप एक एक करके पहले खुद से लगाए तभी फायदा है, और वो भी टाइम लिमिट के अंदर। और उसके बाद फिर आप उसका वीडियो सोल्यूशन देखिए कैसे हम लोगों ने कराया है, हो सकता है उसमें आपको फायदा हो जाए। तो इस तरह से करेंगे तो एग्जाम तक में काफी क्वेश्चन हम लोग Mechanics का और भी टॉपिक बताएगा हम लोग, रे ऑप्टिक्स, वेव ऑप्टिक्स, इसके अलावा थर्मोडायनेमिक्स, हीट की पूरी बात करेंगे और इसके अलावा हम लोग वेव मोशन की बात करेंगे, वो सब स्टार्ट करेंगे। चलिए लेक्चर नंबर 5 हम लोग जल्दी से स्टार्ट करते हैं। खूब जमकर पढ़िए, गैप नहीं होना चाहिए, पूरा पढ़िए, ध्यान से पढ़िए। जो पूछना हो कमेंट सेक्शन में जाकर पूछिएगा इसको, और लगातार पढ़िए। और चलिए लेक्चर को हम लोग स्टार्ट, स्टार्ट करते हैं।
लेक्चर नंबर फिफ्थ का फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है और इसको पहले हम लोग पढ़ देते हैं। और आप एक काम करिएगा, जब आप, आपका ये देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है, आपने यहाँ पर पॉज किया और पहले खुद से लगाइए, और अगर लग जाए तो भी और ना लगे तो भी आप आगे वीडियो फिर देखिए आप, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर क्या है, the resultant of three vectors, three vectors का रिजल्टेंट यहाँ पर देखिए, the resultant of three vectors 1 2 and 3 unit whose direction are those of side of an equilateral triangle is। तो ऑप्शन आपको यहाँ पर चार दिए हुए हैं, अब आप लोग इसको पास करके पहले लगा सकते हैं और हम लोग चलिए इसको यहाँ पर सॉल्व कराते हैं। तो देखिएगा तीन वेक्टर हैं। सबसे पहले वेक्टर यहाँ पर ए बी देखिए इस तरफ चला, वन यूनिट का है। फिर बताइए इसका हम लोगों ने वेक्टर डायग्राम बनाया तो हेड टू टेल बताइए यहाँ पर कनेक्ट करेंगे, बी सी यहाँ पर देखिए हेड टू टेल कनेक्ट कर दिया, और फिर बताइए यहाँ पर C D head to tail, ये तीन यानी वन यूनिट का, टू यूनिट का और थ्री यूनिट का तीन वेक्टर हैं। अब देखिए रिजल्टेंट जब निकालना होता है तो फर्स्ट वेक्टर की टेल और लास्ट वेक्टर की हेड को मिला देते हैं, ये इसका रिजल्टेंट आर हो गया। और ये यहाँ पर देखिए पैरेलल लाइन लिया और देखिए यहाँ से ये 90 डिग्री का ले लिया और जरा बताइए ये एंगल थीटा, यही एंगल आपको थीटा सबसे पहले निकालना होगा। अच्छा देखिए सी ई अगर आप चेक करिए सी ई, तो सी ई आपका निकलेगा आपका देखिए यहाँ पर कैसे थ्री कॉस थर्टी, देखिए ये थीटा से लगा हुआ कंपोनेंट क्या हो जाएगा कॉस कंपोनेंट, तो थ्री कॉस थर्टी हो गया, इसका मतलब three root two, three root three divide by two हो गया। सी ए अगर निकालते हैं, देखिए ये सी ए है तो आपका ये हो जाएगा टू कॉस थर्टी, यानी क्या हो गया cos thirty value under root three by two, यानी यहाँ पर रूट थ्री हो गया, टू से टू कैंसिल होकर। अब ए ई हम लोग निकालेंगे, ए ई निकालेंगे, आपने जरा बताइए यहाँ पर सी ई निकाल लिया है और सी ए निकाल लिया है, माइनस कर दिएगा यहाँ पर, अब माइनस कर देंगे और देखिए यहाँ से क्या कर देंगे सी ई माइनस सी ए कर देंगे और बताइए ये आ जाएगा three root three divide by two है और माइनस रूट थ्री, बताइए root three divide by two यहाँ पर हो जाएगा। और इस तरह से देखिए अगर डी ई हम लोग निकालते हैं, देखिए डी ई निकालते हैं तो डी ई आप बताइएगा अगर यहाँ पर ये पैरेलल लाइन लेते हैं, इसके पैरेलल लाइन लेते हैं तो ये साइन कंपोनेंट होगा, ये कॉस कंपोनेंट होगा, तो ये वाला क्या होगा साइन कंपोनेंट, इसका मतलब डी ई क्या हो जाएगा थ्री साइन थर्टी के हो गया, साइन थर्टी हाफ होता है यानी थ्री बाई टू हो गया। अब टेन थीटा निकालें इस राइट एंगल ट्रायंगल में, तो टेन थीटा देखिए परपेंडिकुलर डिवाइड बाय बेस हो गया, यानी बताइए डी ई डिवाइड बाय क्या हो गया यहाँ पर ए ई हो गया, और डी ई की वैल्यू आपको यहाँ पर पता है थ्री बाई टू है और ए ई की value root three by two है, तो यहाँ से कैंसिल हो जाएगा और बताइए रूट थ्री निकल जाएगा। इस तरह से थीटा कितना हो गया रूट थ्री, आप जानते हैं टेन सिक्सटी की वैल्यू रूट थ्री होती है, तो थीटा कितना हो गया सिक्सटी डिग्री आ गया। So the resultant vector will makes angle one fifty, देखिए ये थीटा आया है और अगर ए बी से चेक करें तो पूरा एंगल नाइन्टी प्लस सिक्सटी कितना हो गया वन फिफ्टी हो गया। तो so the resultant vector will makes an angle of one fifty degree with the first vector A B, यानी ऑप्शन कौन सा हो गया यहाँ पर, ऑप्शन चेक करिए यहाँ पर, तो ऑप्शन यहाँ पर देखिएगा ये फोर्थ नंबर ऑप्शन करेक्ट आ रहा है। चलिए लेक्चर नंबर फाइव के हम लोग सेकंड क्वेश्चन पर बढ़ते हैं और देखिए सेकंड क्वेश्चन क्या है, what is the angle between P plus Q and P cross Q, vector P plus P Q और वेक्टर पी क्रॉस क्यू। पहले आप खुद से ट्राई करिए इसको पॉज करके, देखिए option zero, pi by two, pi by four और पाई है, और फिर हम लोग चलिए आपको लगवाते हैं यहाँ पर। और देखिए यहाँ पर आप देखिए P प्लस क्यू को हम लोगों ने ले लिया A और P cross Q, vector P cross Q को यहाँ पर ले लिया B। आप देखिए A dot B A B cos theta होता है, तो A डॉट बी रखा तो यहाँ पर P plus Q dot P dot बताइए P, P plus Q vector और डॉट यहाँ पर P क्रॉस Q हो गया। A डॉट बी आपका ए बी कॉस थीटा होता है। अब देखिए यहाँ पर ये जैसे ट्रिपल प्रोडक्ट का रूल होता है ना, ट्रिपल प्रोडक्ट में डॉट प्रोडक्ट का रूल करते हैं, स्केलर प्रोडक्ट और वेक्टर प्रोडक्ट होता है, तो एक तरह से यहाँ डिस्ट्रीब्यूटिव होता है, तो डिस्ट्रीब्यूटिव होगा, डॉट प्रोडक्ट जो होगा डिस्ट्रीब्यूटिव, तो P dot P cross Q हो गया, Q dot P cross Q, क्योंकि डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ में आपका क्या होगा, इस, इसका इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा पूरे से और इसका इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा। अच्छा, कभी भी आपको बता दें ट्रिपल प्रोडक्ट में अगर स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट है तो कभी भी अगर दो टर्म, देखिए अंदर वाला टर्म और बाहर वाला टर्म, कोई भी अंदर वाले टर्म से अगर बाहर वाला टर्म सेम हो जाता है तो वैल्यू हमेशा क्या हो जाती है, जीरो, ये रूल है इसका। और यहाँ पर देखिए क्यू और क्यू सेम है, यहाँ पर पी और पी सेम है, तो दोनों क्या हो गया, जीरो हो गया। आप देखिएगा कॉस थीटा इस तरह से जीरो निकल गया और थीटा कितना हो गया 90, क्योंकि कॉस 90 की वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है। ऑप्शन चेक कर लेते हैं कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। तो ऑप्शन यहाँ पर चेक करिएगा, पाई बाई टू मतलब 90 डिग्री, तो पाई बाई टू यानी सेकंड नंबर ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है, वो हमने लिख भी दिया है। चलिए लेक्चर नंबर फाइव के हम लोग थर्ड क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। और देखिए धीरे धीरे हम लोग आसान टफ हर तरह के क्वेश्चन लगवाते जा रहे हैं। ऐसा नहीं कि NEET में सब टफ ही पूछा जाता है, ज़्यादातर आसान ही पूछा जाता है, इसलिए हम लोग आपको जिस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं वही हम लोग बता रहे हैं, बहुत ज़्यादा टफ में नहीं जा रहे हैं, ठीक है। और देखिए find the torque of a force, force आपको दिया है F equal to minus three I cap four plus J cap plus five K cap acting at the point R equal to seven I cap plus three J cap plus K cap. चार ऑप्शन दिए हुए हैं। देखिए सिंपली आपको बता दें यहाँ पर आपको कैसे करना है, पहले खुद से ट्राई करिए। वैसे सभी लोग जानते होंगे टार्क होता है आर क्रॉस एफ के, यानी परपेंडिकुलर डिस्टेंस इनटू फोर्स के, तो इसका मतलब इसका क्रॉस प्रोडक्ट निकाल देना है। तो क्रॉस प्रोडक्ट निकालना है तो देखिए टार्क इक्वल टू क्या हो गया यहाँ पर आर क्रॉस एफ के हो गया। अब, अब यहाँ पर आपको क्या करना है, क्रॉस प्रोडक्ट निकाल देना है। तो क्रॉस प्रोडक्ट यहाँ पर निकालिए और देखिए यहाँ पर आर की वैल्यू आई जे कैप एक तरह से रखिए, ये रूल जैसे आप रखते हैं A one B one A one A two B one B two C one C two, तो आई जे और के कैप रख दिया यहाँ पर। और आप देखिए आर क्रॉस एफ रखना तो सबसे पहले आर की वैल्यू रखेंगे, तो आर के टर्म में देखिएगा पहले यहाँ पर देखिए पीछे पलट के देखना पड़ेगा, और यहाँ पर देखिएगा आर वाले में पहले आई की जगह पर सेवन आ रहा है और बताइएगा जे की जगह पर थ्री और के की जगह पर बताइए वन आ रहा है। तो ये इस तरह से यहाँ पर रख दीजिए इसकी माइनस प्लस साइन के साथ सेवन थ्री वन रख दिया और यहाँ पर माइनस थ्री अब एफ में रख दिया, माइनस थ्री वन और एफ रख दिया। अब आपको पता है कि जब रूल में पहले आई कैप आता है और आई कैप आएगा ये पूरा गायब हो जाएगा, ऐसे ऐसे पूरा गायब हो जाएगा। चलिए आपको यहाँ पर समझा देते हैं, ये पूरा यहाँ पर गायब हो जाएगा। और क्या करते हैं, इसको इससे क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, ये क्रॉस मल्टीप्लाई यानी फाइव इंटू थ्री क्या हो गया, फिफ्टीन हो गया। और देखिएगा अब माइनस बीच में होता है और फिर वन इंटू वन क्या हो गया, वन माइनस वन हो गया, तो फिफ्टीन माइनस वन कितना हो गया, फोर्टीन। ये अभी सॉल्व कर देंगे इसको।
उसके बाद फिर क्या करते हैं, आप जरा बताइएगा माई माइनस जे कैप रखना होगा, तो माइनस जे कैप रखेंगे तो अब बताइएगा जे वाला पूरा गायब हो जाएगा। अब क्या करेंगे, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे, सेवन इंटू फाइव कितना हो गया थर्टी फाइव। पहले ए वन वाले टर्म को करते हैं, ऐसा नहीं कि पहले फाइव वाले को कर दिए। सेवन इंटू फाइव यहाँ पर थर्टी फाइव हो गया और वन इंटू माइनस थ्री क्या हो गया माइनस थ्री, पहले से यहाँ माइनस होगा तो माइनस माइनस क्या क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, तो ये आ गया। अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग यहाँ पर और देखिएगा यहाँ पर के कैप वाला रखेंगे, के कैप रखेंगे तो के वाला पूरा गायब हो गया। सेवन इंटू वन क्या हो गया यहाँ पर सेवन हो गया और थ्री इंटू माइनस थ्री क्या हो गया भाई minus nine, minus nine minus minus क्या हो गया प्लस हो गया। अब इस तरह से यहाँ पर देखिएगा ऐसे करना है और ये रूल आप सीख लीजिएगा, जिन लोगों को ना पता हो वो पढ़, यहाँ पर तो सिर्फ क्वेश्चन सॉल्व करा रहे हैं। अब देखिए यहाँ पर फिफ्टीन माइनस वन क्या हो गया फोर्टीन आई कैप हो गया, यहाँ पर थर्टी फाइव और थ्री क्या हो गया minus thirty eight J cap हो गया और यहाँ पर सिक्सटीन के कैप हो गया। ऑप्शन वन यहाँ पर करेक्ट होगा, देख लीजिएगा ऑप्शन वन यहाँ पर करेक्ट होगा, तो ऑप्शन वन यहाँ पर है। और चलिए लेक्चर नंबर फाइव के हम लोग फोर्थ नंबर क्वेश्चन में पढ़ते हैं। ये तो सिंपली सिर्फ क्रॉस प्रोडक्ट से क्वेश्चन था, आपने कर लिया, और क्रॉस प्रोडक्ट और डॉट प्रोडक्ट तो आप लोग अच्छी तरह से जानते ही होंगे और डिटर्मिनेंट के मेथड से आप क्रॉस प्रोडक्ट निकाल देते हैं। देखिए फोर्थ नंबर क्वेश्चन देखते हैं। आप particle is moving eastward with a velocity of five metre per second, in ten second the velocity changes to five metre per second northward, the average acceleration in this time. आपको देखिए पहले क्या चल रहा था, पहले वेलोसिटी 5 मीटर पर सेकंड से बताइए ईस्ट की तरफ चल रहा था, 10 सेकंड के बाद ये टर्न कर गया नॉर्थ की तरफ और उसी सेम स्पीड से आपको एक्सेलरेशन निकालना। चार ऑप्शन दिए, पहले इसको आप खुद से ट्राई करिए, फिर हम लोग आगे आपको बता दे रहे हैं। यहाँ पर देखिए पहले आपका यहाँ पर क्या जाता है, वी वन जो होता है पहले आपका ईस्ट की तरफ जाता है और फिर बताइए नॉर्थ की तरफ मुड़ जाता है तो 90 डिग्री पर। अब इसका हम लोग डायग्राम बनाते हैं, बड़ा इंपॉर्टेंट ला पैरेललोग्राम के मेथड से बनाते हैं। देखिए एक बात बताइएगा, डेल्टा we होता है change in velocity, change in velocity क्या होगा फाइनल माइनस इनिशियल, फाइनल हो गया we to और इनिशियल क्या हो गया माइनस माइनस वी, बताइए वी वन हो गया, तो यहाँ V two minus V one करेंगे तो वेक्टर का एक तरह का यहाँ पर डिफरेंस है। क्या है वेक्टर का डिफरेंस है, और वेक्टर का डिफरेंस बताइएगा, आपको बता दें vector, vector subtraction is nothing but addition of negative vector. तो ये एक तरह से ऐड करिए बस, जो पॉजिटिव वेक्टर उसको माइनस कर दिए। इसका मतलब अगर वो नॉर्थ में है तो उसको साउथ में कर दिए, साउथ में है तो नॉर्थ में कर दिए, ईस्ट में है तो वेस्ट में कर दिए। नेगेटिव का मतलब ये हो गया, यानी डायरेक्शन पलट जाएगी। तो देखिए we to यहाँ पर प्लस में था तो we to north की तरफ था, we to हमने नॉर्थ की तरफ रख दिया, we one minus हो गया, इसका मतलब पहले ईस्ट की तरफ था, अब क्या हो जाएगा यहाँ पर वेस्ट की तरफ हो गया। अब लॉ ऑफ पैरेललोग्राम से डेल्टा we इसका ये दिखा रहा है। अब देखिए मॉड कर दिएगा इसका तो दोनों वेक्टर 90 डिग्री पर है तो बताएगा मॉड करेंगे तो r equal to under root A square plus B square plus two A B cos theta होता है, कॉस 90 जीरो हो गया, तो यहाँ पर बताएगा वी वन का स्क्वायर प्लस वी टू का स्क्वायर ये हो गया, और वी वन और वी टू दोनों फाइव दिया हुआ तो फाइव टू मीटर पर सेकंड आ गया। एक्सीलरेशन होता है चेंज इन, बताइए rate of change of velocity होता है, तो डेल्टा we five root two है, और टाइम इंटरवल टेन का है, यहाँ रख दिया one by root two metre per second square यहाँ पर आ गया। और डायरेक्शन देख लीजिए नॉर्थ वेस्ट आ गए, डायरेक्शन सबसे मेन इंपॉर्टेंट होती है, तो डायरेक्शन जरा बताइए यहाँ पर नॉर्थ वेस्ट आ गई। और ये चेक कर लीजिएगा, डायरेक्शन निकालना ही सबसे ज़्यादा मेन यहाँ पर होता है। और चलिए लेक्चर नंबर फाइव के हम लोग फिफ्थ क्वेश्चन पर आते हैं। Following sets of three forces acts on a body whose resultant can not be zero. आपको बताना है किसका रिजल्टेंट जीरो नहीं होगा। और बहुत अच्छा क्वेश्चन है इसको। इसके लिए पहले एक कॉन्सेप्ट छोटा सा आपको हम बता देते हैं। If there are three vectors A B and C then their sum can be zero. If I double F if है, इसका मतलब if and only if. याद रखिएगा इनका सम तभी जीरो होगा जब ए और बी, ए और बी जिसको आपने लिया है वो सी से कम हो। इसका मतलब एक सबसे बड़ी वैल्यू को आप ले लेंगे सी, बाकी छोटी वैल्यूज को आप क्या ले लेंगे यहाँ पर ए और बी ले लेंगे। और देखिए दूसरी कंडीशन क्या है, ए प्लस बी, यानी जो दोनों छोटे जो आपने लिया है उनका सम सी से ज्यादा होना चाहिए या बराबर होना चाहिए, तब यह बताएगा इन तीनों वेक्टर का सम जीरो होता है। ये कंडीशन बड़ी इंपॉर्टेंट है। और देखिए अगर हम लोग ऑप्शन चेक करें पीछे वाले में, तो पीछे वाले ऑप्शन में यहाँ पर चेक करिएगा तो टेन और टेन, भाई इसमें तो सब बराबर ही हैं। मान लीजिए इसको हमने सी ले लिया और इसको ए और बी ले लिया, तो पहली कंडीशन तो यहाँ फुलफिल नहीं कर रही है, लेकिन दूसरी कंडीशन यहाँ पर देखिए टेन प्लस टेन ट्वेंटी हो गया, ट्वेंटी बताइएगा टेन से ज़्यादा है, तो इसका मतलब दूसरी कंडीशन मेन होती है। अगर दूसरी कंडीशन को फुलफिल कर रहा है तो इनका सम क्या हो जाएगा यहाँ पर जीरो हो जाएगा। इसका मतलब ये तो नहीं सही है। यहाँ पर भी देखिए टेन और टेन ट्वेंटी हो गया, ट्वेंटी इक्वल मेन कंडीशन जो दूसरी वाली होती है, तो दूसरी वाली कंडीशन को फुलफिल कर रहा है ये, इसका भी सम बताइएगा जीरो होगा। यहाँ पर देखिए टेन प्लस ट्वेंटी बताइए ए और बी क्या होगा थर्टी, और थर्टी जरा बताइएगा ट्वेंटी यानी सी से ज़्यादा है, तो ये भी बताइए इनका भी जीरो होगा। लेकिन यहाँ चेक करिए टेन और ट्वेंटी बताइए थर्टी हुआ, थर्टी फोर्टी से ज़्यादा नहीं है, इसका मतलब इसका सम यहाँ पर ज़ीरो नहीं होगा। तो याद रखिएगा यहाँ पर कौन सा ऑप्शन देखिए करेक्ट हो गया, यहाँ पर फोर्थ नंबर ऑप्शन देखिएगा। अगर टेन वाले को हमने ए लिया, ट्वेंटी वाले को हमने बी लिया और सी जो सबसे ज़्यादा था उसको फोर्टी ले लिया, तो पहली कंडीशन को फुलफिल कर रहा है लेकिन सेकंड वाले को यहाँ पर फुलफिल नहीं कर रहा, इसका मतलब इसका सम जीरो नहीं होगा और यही हमको ढूंढना था, तो ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर करेक्ट है। अब चलिए हम लोग इस लेक्चर के लास्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, लेक्चर नंबर फाइव के लास्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखिए two vectors A and B are at right angle to each other when, आपको ऑप्शन दिया हुआ है दो वेक्टर बताइएगा राइट एंगल पर होंगे जब उनका ऑप्शन चेक कर लीजिए, A plus B equal to zero दिया, A minus B equal to zero, A cross B equal to zero और A dot B equal to zero. आपको बता दें डॉट डॉट प्रोडक्ट जो होता है वो होता है A dot B equal to A B cos theta के। तो ए बी कॉस थीटा अगर बताइएगा जीरो होगा तो थीटा क्या हो जाएगा यहाँ पर, कॉस थीटा बताइए क्या हो जाएगा जीरो, इसका मतलब थीटा क्या हो जाएगा 90 डिग्री। तो याद रखिएगा अगर आप खुद चेक कर लीजिएगा राइट एंगल पर होंगे फोर्थ वाली कंडीशन में, क्योंकि कॉस ए डॉट बी क्या हो गया ए बी कॉस थीटा, और A B cos theta zero है तो बताइए कॉस थीटा जीरो और कॉस 90 की वैल्यू क्या होती है जीरो होती है। इस तरह से यहाँ पर आपका कौन सा ऑप्शन आ गया, यहाँ पर फोर्थ नंबर ऑप्शन आ गया। इस तरह से आज लेक्चर नंबर फाइव में हम लोगों ने सिक्स क्वेश्चन लगाए और सब आसान थे और अच्छे क्वेश्चन थे, लेकिन इसी तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आगे के लेक्चर में हम लोग अब लेक्चर नंबर सिक्स में और भी कुछ क्वेश्चन लाएंगे, प्रोजेक्टाइल के क्वेश्चन लाएंगे। अभी हम लोगों ने मोशन इन वन डी, वेक्टर के क्वेश्चन लाया, अब हम लोग प्रोजेक्टाइल के लाएंगे। धीरे धीरे ये सीरीज आगे बढ़ती जाएगी। आपको लगातार पढ़ना है, खूब मेहनत करना है, जम कर पढ़ना है, किसी तरह की लापरवाही नहीं करना है। यहाँ के लिए बस इतना ही। थैंक यू वेरी मच। खूब पढ़िए, जम कर पढ़िए।